तो आज का व्लोग है सरोशिन अगर का तो चलिए चलते हैं सरोशिन अगर मार्केट और सरोशिन मुननगर मार्केट घुसते ही सबसे पहले हमें दिख गया सौफ्ट वर्स का शॉप और यहां बहुत सारे अच्छे-चे सौफ्ट वर्स थे और जैसा कि आपको पता है कि ठंड शुरू हो चुकी है तो सरोशिन अगर भरा परा था पूरे ठंड के कपरों से और जैसे हम सरोशिन अगर के अंदर गुसें तो वहां सबसे पहले हमें जो दिखा वो था ठंड का कपरा तो जादा कुछ रिकॉर्ड नहीं हो पाया बट यहां के जो प्राइस ते इस प 150 में मिल रहे थे मतलब यहां पर मैं जब कोरोना के बाद गई थी I think 21 या 22 में गई थी जब भी गई थी तब वहां पर यह जो प्राइस थे वो थोड़े हाई थे और बार्गेनिंग भी नहीं हो रही थी बट इस टाइम I was very much happy with the price और यहां का प्राइस बहुत जाद in fact 150 में imagine 150 में आपको यहां फे सब कुछ मिल रहे थे ऐसा लग रहा था पुराना वाला सरोजी नगर पापस सा आ गया है मार्केट ठंड के कपरों से भरा हुआ था पुफर जाकेट स्वेटर्स यह 200 के स्वेटर्स ड्रेस और यहां पर क्यूंकि दिवाली अभी पास में है तो यहां पर यह भाईया दिवाली के लिए तोरन और लटकन यह सब डेकुरेटिव आइटम्स पेश रहे थे और इसकी प्राइस बहुत ही रीजनेबल प्राइस में थी और बार्गेनिंग तो होता ही है जैसा कि आपको पता है सरोशनी मार्केट में तो यह 100 के दो लडी दे रहे थे और बार्गेनिंग करने पर आपको यह 50 में दो मिल जाएंगे आराम से तो यह सारे चीज बहुत जादा मिल र मतला बहुत अच्छा कलेक्शन था और बहुत अच्छी प्राइस भी थी और बार्गेनिंग भी हो रही थी 150 में आपको स्वेटर्स और सबसे अच्छी बात इस बार मुझे सरोशनी नगर में लगी कि हर बार लड़कियों के कपरे जादा होते थे इस बार लड़कों के भी वहाँ बहुत सारे थे और थोड़े से प्राइसरी थे इकोर्डिंग टो सरोशनी नगर थीसकंट इस बार बाट फ्राइसरी नहीं अर लड़कों के कप्रे के महाँ सारी वराइटी थी बहुत सारी तो यहाँ पर लड़कों के भी जीन्स 150 में जैसा कि आपको दिख रहा होगा यह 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 जीन्स और जॉगल्स जो भी है और उपर जो आपको जैकेट्स, कोट्स ट्रेंज कोट्स पगर दिख रहे हैं सब कुछ यहां बहुत ही रीजनेमल प्राइस में था में इस 100 और 150, 250 में तो काफी अच्छे और काफी वराइटी और काफी यूनिक डिसाइन्स के और बहुत न्यू कलेक्षन और यह देखें यह है पूरा मेंस कलेक्षन यह सारे स्वेट शर्ट, साइनेक हुडीज, सारे मेंस कलेक्षन यहां भरे परे हैं और इनकी भी price 200-300 बस इतना ही था और bargaining करने में भी आपको कमें दे देता तो यह और यहाँ पे यह 175 का था यह लड़कियों का dresses था यह 175 का oland dresses था तो यह बहुत ही अच्छे price में था और बहुत ही अच्छा लग रहा था यह oland dresses भी और collection में बहुत बहुत अच्छा था और मैंने कुछ fix लिये थे तो मैं वो भी यहाँ पे add करी हूँ यह सारे sweaters जो आप देख रहे ना यह सारे 200 के हैं और बहुत सारे designs बहुत अच्छे थे pattern बहुत अच्छा था इनका और यहाँ पे है bed sheet with pillow cover 450 550 ऐसे थे और यह बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने सजा के रखा था bed sheet with pillow cover curtains क्योंकि दिवाली आ रही है तो curtains door mats यह वेगरा भी बहुत अच्छे prices में वहां मिल रहे थे और यहाँ पे यह pull and night suit है जो की बहुत ही अच्छा लग रहा था जो की 150 200 ऐसे मिल रहा था और सुबह का time है और सुबह के time से ही इस market में इतनी ज़्यादा बीड थी ना क्योंकि करवा चौद भी आने वाला है और दिवाली भी आने वाला है इन फैक्ट करवा चौद तो कली है ना फर्स्ट को और यह थोरा एक दो दिन पहले का व्लॉग है मैं आज जाल रही हूं तो यह सब भी आने वाला है इस मेचे से भी market में काफी ज़्यादा भी थी और यह जो आपको कोर्स दिख रहे हैं यह सारे 300 के थे और मुझे इतना अ टी शर्ट्स जाकेट यह सब कुछ मिल रहे थे और उपर भी बहुत अच्छा अच्छा उनओने लगा रखा था टा पॉफर जाकेट बिगररा और यहां बच्छों के लिए भी इस बार बहुत अच्छा अच्छा designs दिख रहे थे puffer jackets jackets के और 100 rupees के stalls भी 150 के थे quality उनकी अच्छी थी 250 के लड़कियों के jeans भी यहां पर बिल रहे थे और यह dresses भी 200, 300 ऐसी चल रहे थे मतलब सबसे जादा यह 400 का जंस का lower लगा एक्षिन का 599 यह सारा थोरा सप्राइस ही था according to Sir Rosninger बस इतना सा था I hope you like this vlog, like, share and subscribe